इस वीडियो के अंदर मैं शंकर आप सभी को इन प्रोडोक से मिलाना चाहता हूँ जो प्रोडोक आपको 6-pack मसल पनाने के लिए उपयोगी माने जाएंगे इस एक गुड़ सप्लिमेंट फोडोक जिसमें दोसाम फर्ष्ट फोडोक के उपर देखते हैं नुट्रासेल के अंदर दोस्त जो वैफ प्रोटीन है उस वैफ प्रोटीन वीड बायो बैनी जीमेंस के अंदर है दोस्तों अब आची तरह से क्वालिटी देख सकते हैं बहुत है हंटर परसें नेचिरल है दोस्तों है कि यह दो जीम का एक शामदार मुसल पैक बनाने के लिए प्रोटीन है यह कि दो शेरी में प्रोटीन की मातरत आप बहुत ज़र्य होती है प्रोटीन मातरता होनी चाहिए शरीड के अंदर वन पॉइंट फोल्टी फाइव प्लस और जो जीम नहीं करते हैं सरकस और माफ वर्किंग नहीं करते होंगे उनके लिए नॉर्मल इता जिरो फॉइंट फॉल्टी फाइव फिप्टीन से अब होना चाहिए दोस्तों आप जीम कर रहे हैं मसल प्रेक्स इक्स पैक के लिए तो यह सुपर मास गैनर आपके लिए बहुत रूपे होगी है जो क इजी के मातरता में अविलिबल है तो सब यहां पर देख पा रहे हैं शांदार तरेक्स हैं है अध्रिलीजेट वाइ निस्टेंट वाइ प्रोटीन कंसिंस्ट्रेक्ट जिसमें 72 ग्राम प्रोटीन है अट्रा ग्राम से और 40-10 ग्राम से कॉलोरीज है एक कीजी टुपांट प्रोटी विश्लेप्स अविलिबल है दोस्त आप देख सकते हैं जीएम पी से परमाने सम आयोसर से हैं फिनिश्ट कॉलिटी है दोस्तों हरुदी नैचिरल है दोस्त यह है मसल फैक्स एक्स फैक्स हेल्थी ज्विल्थ जीम के लिए दोस्त फाइटियोटोमिक की शांदार जीम के रेंच जो प्रोटीन आप देख पा रहे हैं और नेच्ट आप यहां पर अच्छी तरह से देख सकते हैं जो है न्यूट्राशिल के अन्ड प्लाइन प्रोटीन फावरफुल मिल एंड रिपरेशमेंट के दोस्तों जो कि आपके लिए पहुत उपविगी है जिस तरह से क्लीन प्रोटीन ब्लेंड है सके अंदर साथ इमूनिटी ब्लेट करने लिए उपविगी है स्कीन हियर ब्लेंड एनरजी बेहेंड करेंग आपकी और डाइजेशन ब्लेड तोस्त यह है प्रोटीन पावडर सप्लेमेंट्स फूर्ड बहुती शामदार क्वालिटी के मातरता में अविलेबल है दोस्तों एक केजी क डिन की कक्वैनिटी में अविलेबल है है कि दम अब निश्चत देख सकते हैं दूस प्लैंन बैसिक बाइफी डिन को और कि दौस्त दौस इंपकी दौ।शल यह हम diagnostic में ऊप्रोचल बात देख सकते हैं यहैं पर लड़ tribunin है C android इंट भी इलट सकते हैं तो मैं अब यहां पर देख सकते हैं दूस्ट नेक्स्ट ग्लिक्टोमीन और स्वाया एसुलेट तो यह थी जीम केर की रेंज फाइट उटम के आफ शानदार तरह किसे देख सकते हैं इसके अदिक डिटेल दे आप हमें कभी भी संपत कीजिए थेंक यू अल दे बेस्ट अल आफ यू